भजन सहिता अध्याय बाइस, भजन सहिता अध्याय बाइस, हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे परमेश्वर, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, तू मेरी पुकार से और मेरी साहता करने से क्यों दूर रहता है, मेरा उध्धार कहा है, हे मेरे परमेश्वर, मैं दिन को पुकारत परंतु तू उत्तर नहीं देता और रात को भी मैं चुप नहीं रहता। मनुषों में मेरी नाम धराई है और लोगों में मेरा अपमान होता है। वह सब जो मुझे देखते हैं मेरा ठटा करते हैं। और ओठ बिचकाते और यह कहते हुए सीरहलाते हैं कि अपने को यहवा के वश्मे कर दे। वही उसको छुडाएगा। वह उसको उबारे क्योंकि व जन्मते ही तुझी पर छोड़ा गया। माता के गर्भही से तु मेरा परमेश्वर है। मुझसे दूर नहों क्योंकि संकट निकट है और कोई सहायक नहीं। बहुत से सांधोंने मुझे घेर लिया है। बाशान के बलवन्त सांध मेरे चारो ओर मुझे घेरे हुए है। वह भाड़ने और गरजने वाले सीहे कि नाई मुझे पर अपना मुह पसारे हुए है। मैं जल की नाई बह गया और मेरी सब हड्डेओं के जोड उखड गए। मेरा रधै मोम हो गया। वहां मेरी दिह के भीतर पिखल गया। मेरा बल तूड गया। मैं ठीकार हो गया। मैं थ चारो ओर मुझे घेरे हुए है, वह मेरे हाथ और मेरे पैर छेतते हैं, मैं अपनी सब हड़िया गीन सकता हूँ, वे मुझे देखते और निहारते हैं, वे मेरे वस्त्र आपस में बाटते हैं, और मेरे पहिरावे पर चिठ्ठी डालते हैं, परंतु, हे यहोवा, तु दूर हे मेरे सहायक, मेरी सहायता के लिए फूर्ती कर, मेरे प्रान को तलवार से बचा, मेरे प्रानों को कुत्ते के पंजे से बचा ले, मुझे सिया के मुझे से बचा ले, हाँ, जंगली सांधों के सिंगों से तुने मुझे बचा लिया है, मैं अपने भायों के सामने तेरे नाम क प्रचार करूंगा, सभा के बीच मैं तेरी प्रशंसा करूंगा, हे यहोवा, उसके डरवेए, उसकी स्थूति करो, हे याकुप के वंच, तुम सब उसकी महिमा करो, और हे इसरायल के वंच, तुम सब उसका भहे मानो, क्योंकि उसने दुख्य को तुछ नहीं जाना, और नो और नो उससे अपना मुह छिपाता है, पर जब उसने उसकी दोहाई दी, तब उसकी सुन ली, बड़ी सभा में मेरा स्थूति करना तेरी ही ओर से होता है, मैं अपने प्रण को उससे भहे रखने वालों के सामने पूरी करूंगा, नम्र लोग भजन करके तुर्प्त होंगे जो यहवा के खोजी है, वे उसकी स्तूति करेंगे, तुम्हारे प्रान, सरवदा, जीवित रहे, पूत्वी के सब दूर दूर देशों के लोग उसको स्मरण करेंगे और उसकी ओर फिरेंगे, और जाती-जाती के सब कूल तेरे सामने दंडवत करेंगे, क्योंकि राज्य यहवा ही का है, और सब जात्यों पर वही प्रभुता करता है, पूत्वी के सब हश्ट पुष्ट लोग भोजन करके दंडवत करेंगे, वह सब जितने मिट्टी में मिल जाते हैं और अपना-पना प्रान नहीं बचा सकते, वे सब उसी के सामने घुटने टेकेंगे, एक बुट काम किये है,